Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम राउंड बेल्ट डिज़ाइन बनाएंगे Blouse की, और इसे हम बनाने वाले हैं थर्टी टू साइज़ का। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर फैब्रिक ले लिया है, लाइनिंग और मेन फैब्रिक। तो इसकी जो कटिंग है वो पहले हम पेपर पर करेंगे। तो पेपर को हमने फोल्ड कर लिया है और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ पर आई हुक की पट्टी के लिए। यहाँ से भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। यहाँ पे हमें शोल्डर की मार्किंग करनी है। तो शोल्डर ले रहे हैं हम यहाँ पर। तो सबसे पहले हमें लेंथ लेनी है। तो उसकी जो लेंथ है Blouse की वो थर्टीन पॉइंट फाइव इंच रखेंगे। वन इंच इसमें प्लस करना है मार्जिन के लिए, तो फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच लेना है। अब यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर ले रहे हैं हम फाइव इंच और आर्म होल भी हमको फाइव इंच लेना है। लाइन को ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो चेस्ट है हमारी थर्टी टू, उसका फोर्थ पार्ट होगा एट इंच और टू इंच लेंगे मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी ट्वेंटी सिक्स, उसका फोर्थ पार्ट लेना है six point five inch, two inch tucks के लिए। तो यहाँ पर हम टू इंच पे मार्क करेंगे और लाइन को ड्रॉ करेंगे। वन इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई देनी है और फ्रंट वाला पार्ट के लिए थोड़ी और गहराई देंगे। नेक की विड्थ हम यहाँ पर रखेंगे two point twenty five inch, length रख रहे हैं हम इसकी सेवन इंच। आप यहाँ पर इस तरह से जितना हमने नेक की विड्थ ली है two point twenty five inch उतनी भी ले सकते हैं या फिर नीचे के साइड से आप बढ़ा भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसको थ्री इंच रखा है और राउंड शेप देना है। अब यहाँ पर टक्स पॉइंट लेना है हमको टेन इंच पर। यहाँ से मार्किंग करेंगे थ्री पॉइंट फाइव इंच पर। यहाँ से लाइन को ड्रॉ करना है। अब इसके नीचे हम मार्क करेंगे यहाँ पर टू पॉइंट फाइव इंच पर, इस तरीके से। यहाँ पर भी हमको थ्री पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करना है। एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। अब हमने यहाँ पे टक्स की जो विड्थ थी वो टू इंच रखी थी, तो वन वन इंच दोनों साइड पे मार्क करेंगे और लाइन ड्रॉ करेंगे।
नीचे से हम स्ट्रेट मार्क करेंगे। अब यहाँ पर इसको मेज़र करना है, तो यहाँ पर हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे। इसको हमें जो हमारा टक्स पॉइंट वाली लाइन है, एपेक्स पॉइंट वाली लाइन, उस पर मिलाएंगे। यहाँ से हम मार्क करेंगे 2.5 इंच पर। इसको यहाँ से मिला देना है। यहाँ पर हम गोलाई देंगे। तो इस तरह से हमने इसमें गोलाई दे दी है और अभी हम इसको कट करेंगे। इसको भी कट कर लेना है। तो यहाँ पर हम कट लगाएंगे इस तरीके से ताकि हमको यहाँ पर ध्यान रहे कि हमें कहाँ तक लगाना है और मार्किंग भी हमारी परफेक्ट हो जाए। बेल्ट को हमें इतना माइनस करना है इस तरह से। यहाँ पर इस तरह से ये सेट हो जाएगा। यहाँ पर सिर्फ हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। अब इसे हमें लाइनिंग फैब्रिक पर कट करना है। तो जो अपर वाला पार्ट है उसको हम हमेशा क्रॉस में रखेंगे, क्योंकि क्रॉस में जो फिटिंग होती है वो बिल्कुल परफेक्ट आती है। आप स्ट्रेट में भी रख सकते हैं, बट क्रॉस में रखेंगे तो ज़्यादा फिटिंग आएगी उसकी, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर क्रॉस में रखा। क्रॉस यानी कि उरेप, जिसे हम यूरेप पट्टी कट करते हैं ना, वैसे ही इसको रखना है और मार्किंग करनी है। यहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है। बाकी यहाँ से एज it is लिया है नेक को। नीचे के साइड से हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर मार्किंग करनी है, क्योंकि यहाँ पर हम स्टिचिंग जो बेल्ट को स्टिच करेंगे तो उसमें चाहिए होगा, इसलिए हम यहाँ पे हाफ इंच एक्स्ट्रा लेकर मार्क करेंगे और इसको कट करेंगे। जो टक्स हैं उनकी भी हमें मार्किंग कर लेनी है इस तरीके से। कट कर लेना है।
ये देखिए इस तरह से हमें कट करना है इसको। यहाँ पर बेल्ट को कट कर लेना है और इसके जो आई हुक होंगे ना वो फ्रंट में ही आएंगे, इसलिए हमने यहाँ पे हाफ इंच की मार्किंग की थी बेल्ट पर। यहाँ पे भी राउंड देना है, यहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन ऐड करना है इसमें और इसको कट करेंगे। इसे हम मेन फैब्रिक पर भी कट करेंगे। तो इसे भी हमें क्रॉस में ही रखकर कट करना है। तो देखिए ये वाले पार्ट भी, बेल्ट का पार्ट भी कट कर लिया है। अब हम इसको स्टिच करेंगे। तो सबसे पहले हमें इसे चारों साइड से स्टिच करना है, लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को। तो इसे हम सभी साइड से स्टिच करके इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे।
तो देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने इसका कट कर दिया है। अब जो यहाँ पे टक्स लगाने थे उसकी मार्किंग कर लेनी है और यहाँ पर टक्स लगा देना है। टक्स को टक्स से मिलाते हुए हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। यहाँ पे इसको कट कर देना है थोड़ा। तो देखिए पफ हमारा इस तरह से क्रिएट हो गया है यहाँ पे। अब हमें यहाँ पर दूसरा वाला जो पार्ट है उसको भी यहाँ पे टक्स लगा लेना है। अब हमें बेल्ट को कंप्लीट करना है तो मेन फैब्रिक जो है उसको राइट साइड पर उसके ऊपर लाइनिंग रखेंगे और स्टिच करने के बाद इसको पलट देंगे। पलटने के बाद हमें स्टिच लगा लेनी है और सभी साइड से स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। ये देखिए अब यहाँ पर हम बेल्ट लगाएंगे तो इस तरह से बेल्ट को स्टिच कर देना है। बेल्ट लगने के बाद बेल्ट में थोड़ा सा आयरन भी कर देंगे तो वो और अच्छे से सेट हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ पर हम हुक की पट्टी लगाएंगे तो लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए स्टिच कर लेना है। ये देखिए तो बेल्ट लगाकर हुक की पट्टी लगा ली है। अब आई की पट्टी लगानी तो इसको वीट में हमको थ्री इंच रखना है और लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को साथ में स्टिच कर लेना है।
ये देखिए, इसको फोल्ड करते हुए स्टिच कर देंगे। तो हुक और आई की पट्टी दोनों लग गई हैं। अब हमें बेल्ट को सॉरी अब हमें नेक को कंप्लीट करना है। तो नेक के लिए हमने क्रॉस में पट्टी कट की है लाइनिंग फैब्रिक की और डबल करते हुए उसको नेक पर स्टिच कर देंगे। कट लगाना है पूरे ही नेक पर और एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारे Blouse का फाइनल लुक है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.